तो अगर आप चेंज की एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं लेकिन कुछ चेंज भी नहीं करना चाह रहे हैं तो चेंज नहीं होने वाला है उसकी। अब्यूजर की तरफ आपको दया भी रखनी है, पिटी भी रखनी है, लॉयल्टी भी रखनी है, कंसर्न भी रखना है और अब्यूजर से छूटना भी है। खुद सोचिए कि ये दोनों चीज़ें कैसे पॉसिबल हो सकती हैं, कहाँ से आपकी हीलिंग हो सकती है। आप तो खुद को इतना गैसलाइट और इतना गिल्ट करके ही दबा देंगे अगर आप निकलने की कोशिश भी करें। इससे पहले कि रास्ता आसान हो, रास्ता मुश्किल होगा और उससे निकलना आप तब भी नहीं करेंगे, आप एक्सक्यूजेस बना देंगे।
करेंगे।
सॉरी अगर मेरे शब्द किसी को हार्श लग रहे हैं या कठोर लग रहे हैं, लेकिन कभी-कभी सिखाने वाले का काम यही होता है। मुझे यहाँ पे पॉपुलैरिटी कॉन्टेस्ट नहीं जीतना है, क्योंकि हर मोमेंट पे लाइफ हमें चॉइसेस देती है।
है।
हम एक चॉइस लेते हैं, उसके बाद हमें उसी से दो और चॉइसेस निकलती हैं और ऐसे ही रास्ता आगे निकलता जाता है। ऐसे अननोन में आपको फिर नोन चीज़ें मिलती है।
डाली जाती है।
जो जो आप अपने लिए एडजेक्टिव शब्द यूज़ कर रहे हैं वही आपकी रियलिटी बना रहे हैं। आप अपने लिए एम्पावरमेंट चाह ही नहीं रहे। बाहर तो आप स्टेप लेने को तैयार रही हैं, वो तो शायद आप बाद में लेंगे, पहले तो खुद के प्रति खुद का ही रवैया बदलिए। वो कुछ भी जो नेचर में अबंडेंस है ना, नेचर में इतना कुछ अच्छा है, वो कुछ भी अट्रैक्ट नहीं करने देती सेल्फ पिटी की एनर्जी। तो जिसको मैं नहीं कुछ कर सकता और तो मैं सिर्फ छोड़ दूंगा, वो छोड़ना भी एक सोल्यूशन है।
और करना या तो
लेकिन बहुत लोग वो सरेंडर का मतलब भी नहीं समझते। वो बोलते तो हैं कि हमने सब छोड़ा हुआ है, हम इसको मानते हैं उसको मानते हैं, लेकिन उनकी कंप्लेंट्स खत्म नहीं होती हैं। क्या फ़र्क होता है उन लोगों में जो किसी ट्रॉमेटिक रिलेशनशिप में फंसे होते हैं, किसी Trauma Bond में, किसी टॉक्सिक बॉन्ड में या किसी नार्सिसिस्टिक रिलेशनशिप में निकल ही नहीं पाते हैं, और उन लोगों में जो इनसे निकल पाते हैं, उबर पाते हैं। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि इसमें डिफरेंस होता है उनकी सिचुएशंस, उनके सर्कमस्टांसेस, कि वो किस तरह की सोसाइटी में रहते हैं, किस तरह के फैमिली में रहते हैं, वो मैरिड है या अनमैरिड है, उन पे कितना प्रेशर है अपनी फैमिली का या सोसाइटी का उस रिलेशनशिप को बना के रखने का, उनके बच्चे हैं कि नहीं, वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है कि नहीं, वो पढ़े लिखे हैं कि नहीं, वो गांव में रहते हैं या शहर में रहते हैं, इंडिया में रहते हैं या वेस्ट में रहते हैं, and so on and so forth. And while ये सब चीज़ें मैटर करती हैं, इनका भी फ़र्क पड़ता है, लेकिन अगर हमें बातें तय की करनी है, जो बातों की रूट होती है वो यही होती है कि चाहे ये सिचुएशंस एक इंसान की दूसरे इंसान से कितनी भी डिफरेंट क्यों ना हो, अंत में सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ मैटर करती है किसी को ऐसी रिलेशनशिप में फंसाए रखने के लिए या उसको दबा हुआ ही रखने के लिए या उसको वहाँ से बाहर की तरफ प्रोग्रेस करवाने के लिए, मोमेंटम देने के लिए, और वो है सिर्फ और सिर्फ उसकी इच्छा। उसकी इच्छा कितनी तीव्र है उस रिलेशनशिप को ना सहने की, उस Trauma Bond में, उस नार्सिसिस्टिक बॉन्ड में ना फंसे रहने की, उसकी इच्छा कितनी तीव्र है जो एक बेहतर ज़िंदगी है इससे परे, इससे अलग, इसके बाहर वो एक्सपीरियंस करने की, वो शुरू करने की, एज कंपेयर टू वो जो उसके साथ ऑलरेडी चल रहा है, उसके अंदर हैबिट से या फेमिलियरिटी से बंधे रहने की। सांस घुट रहा है इसलिए उसको बाहर आके सांस लेना ही पड़ेगा, या फिर उसको ये रिलेशनशिप कितने भी टॉक्सिक हो लेकिन वो सफरिंग उसको इतनी फेमिलियर लगती है, इतनी अपनी सी लगती है कि वो विक्टिम बनने को तो तैयार है और विक्टिमहुड की स्टोरीज शेयर करने को तो तैयार है, लेकिन उसको एंड करने के लिए सिवाय शायद कुछ छोटे मोटे इधर उधर के स्टेप्स के लिए कुछ ठोस कदम, जो कदम वाकई मैटर करता है, वो उठाने को तैयार नहीं है। टॉक्सिक, अब्यूजिव और इवन डेंजरस लेवल्स की अब्यूजिव रिलेशनशिप्स हर सोसाइटी में पाई जाती है। हर एथनिसिटी, हर रिलीजन, हर कल्चर, हर धर्म के लोग इससे डील करते हैं हर कंट्री में। वो एक economically weaker section of society के साथ भी हो सकता है और वो एक बहुत एलीट सेक्शन में भी हो सकता है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जो इकोनॉमिकली लोअर सेक्शन में हो रहा है वहाँ पे हम ग्रांटेड लेंगे कि यहाँ तो शायद ऐसा होता ही, यहाँ पे विमेन की पार नहीं होती या पैसे की आ, मुश्किल होती है इसलिए और सिचुएशन प्रॉब्लमेटिक बन जाती है। और जो हायर सोसाइटी वहाँ हम सोचते हैं यहाँ पर तो ज़्यादा फ्रीडम है, यहाँ पे तो कभी भी कोई आराम से ऐसे रिलेशनशिप में आ, निकल सकता है, यहाँ पर तो किसी को गलत सहने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे तो लोगों का इंडिविजुअलिटी होती है, एक अलग रवैया होता है। अब्यूज़ हर जगह होता है और अब्यूज़ इसीलिए होता है क्योंकि अब्यूज़ करने वाला कोई है और अब्यूज़ सहने वाला कोई है। अगर इतना ही आसान होता किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ सोसाइटी में या किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में, सर्कमस्टांस में अब्यूज़ से निकलना या उस तरह की चीज़ से बिल्कुल अपने आप को परे रखना, तो फिर वहाँ पे अब्यूज़ होती ही नहीं, वहाँ पे तो सब कुछ क्लियर होता। लेकिन हम जानते हैं कि ऐसा नहीं होता और कभी-कभी जब इतनी शॉकिंग चीज़ें जो सालों से शायद दबी होती है किसी सेक्शन में, किसी घर में, सो कॉल्ड एलीट घर में, वो बाहर निकलती है तब सारे शॉक्ड हो जाते हैं कि क्या-क्या पीछे चल रहा था, कितनी सफरिंग चल रही थी, लोग कितने बंधे हुए थे। क्योंकि आपको नहीं लगता कि इसके अलावा आप कुछ कर सकते हैं, आप में उतनी हिम्मत नहीं है या आपकी सोच भी वहाँ तक नहीं जा सकती है, या वो स्टेप तो आप शायद किसी से सिर्फ मूवीज़ में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, खुद से एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते। जहाँ पर एक बार आप आ गए आ गए, जहाँ बंद गए बंद गए, जो चल रहा है चाहे वो पिंजरा ही है, लेकिन अब आप उस पिंजरे का गेट खुल से खुलने की सोच भी नहीं सकते। या फिर आपकी तड़प उतनी ज़्यादा है कि नहीं, ये अगर मेरे साथ हो रहा है, शायद शुरू में मेरी चॉइस नहीं थी, शायद मेरी अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन अब जब मुझे मालूम है तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि मैं इस चीज़ में खुद को बंधे रखूं। अपनी जो उनकी स्पेसिफिक बंदिशें हैं उनको तोड़कर ये वाले सर्कमस्टांसेस वाले लोग भी बाहर निकलते हैं और निकले हैं।
और वो वाले लोग भी बाहर निकलते हैं और निकले हैं। आगे क्या होगा, फ्यूचर अननोन है, ये सब मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे इतना तो पता है कि पहला कदम उठाना मेरे हाथ में ही है, क्योंकि ये मुझे इतना मैटर करता है, मेरे लिए इतना ज़रूरी है, इसलिए शायद आज नहीं पता लेकिन मेरे दिमाग में आएगा, क्योंकि मेरी सारी एनर्जी उसी पे फोकस्ड है, मेरी फ्रीडम की तरफ, मेरी बेहतरी की तरफ, इसलिए वो सोल्यूशन चाहे लिमिटेड तरह से ही हो लेकिन कुछ तो समझ, आंसर कहीं तो आएगा ही। वो पहला कदम कैसे बढ़ाना है, किस तरह से, कब, कहाँ, कुछ तो मुझे समझ आएगा ही। ये डिफरेंस होता है कि वो जना उस सिचुएशन को नो लॉन्गर एक्सेप्ट करने को तैयार होता है। उसकी तड़प उस एक्सेप्टेंस से जो ज़्यादातर विक्टिम्स करते जाते हैं उससे कई गुना होती है। और जब आप, अगर आप विक्टिम हैं, आप ऐसी स्टेज पे पहुंचेंगे तभी आपका डिलीवरेंस का टाइम शुरू होगा, तभी आपका चेंज का टाइम शुरू होगा। उससे पहले तो सिर्फ आप कहानियां सुनते हैं और अपने आप को कहानियां सुनाते हैं। जैसे कि हम सुनते भी हैं कि nothing changes till nothing changes. दूसरी चीज़, मैं बहुत लोगों को अपने लिए इस तरह की भाषा या इस तरह के शब्द, अ, अ, यूज़ करते हुए देखती हूँ कि हम, हमारे लिए तो सब ख़त्म हो गया है, मेरे पास तो कुछ पावर ही नहीं है, या हम तो ज़िंदा लाश हैं, या इस तरह की बातें। तो प्लीज़ आप पहले तो अपने वर्ड्स को वॉच करिए। ये एफर्मेशंस हैं जो आप बार-बार अपने लिए सोचते हैं और बार-बार अपने लिए रिपीट करते हैं अपने मुंह से, वो आपकी रियलिटी और ज़्यादा ठोस करते जाते हैं, आपकी रियलिटी बनाते जाते हैं। तो प्लीज़ पहले तो सेल्फ वर्थ में और लाइफ चेंजिंग में, सेल्फ हीलिंग में ये लेसन समझिए कि start changing your attitude about yourself. चाहे आप जिस भी सिचुएशन में हैं, लेकिन उस सिचुएशन में अपने आप को डिस्क्राइब करने के लिए आप जो जो वर्ड्स यूज कर रहे हैं वो आपकी चॉइस है। किसी ने आपकी पावर ली है लेकिन आपने उसको वो हक भी दिया है, अलाउ भी किया है कि आपकी पावर ले ले। किसी ने आपके लिए डिफिकल्ट टॉक्सिक सिचुएशन बनाई है लेकिन उसमें मददगार आप भी शायद बने हैं, क्योंकि आप नहीं चाहते हैं अपने हक के लिए खड़े होना, आप नहीं चाहते हैं अपने आप को उस सिचुएशन के विक्टिम के अलावा कुछ भी समझना। और ये आपकी खुद के प्रति वोकैबुलरी में, आपके शब्दों में, आपके सेंटेंसेस में झलकता है। सिर्फ बेचारगी, सिर्फ सेल्फ पिटी, सिर्फ अपने ऊपर दया, आप स्टक है उस डिसएम्पावरमेंट की, वो विक्टिमहुड की पोजीशन में, क्योंकि साइकोलॉजिकली वो सिचुएशन कंफर्टेबल भी हो जाती है। कॉन्शियस माइंड पे हम समझते भी हैं कि हम इससे निकलना चाहते हैं, लेकिन मैं आपको लिख के बता सकती हूँ कि अगर आप कोई मैजिक पिल देने वाला भी आ जाए ना कि इतने कदम उठा लो सब चेंज हो जाएगा, वो जना चेंज नहीं होगा लेकिन आपकी सिचुएशन बेहतर हो जाएगी, आप तब भी नहीं करेंगे क्योंकि आपको डर लग जाएगा, क्योंकि आप उस फेमिलियर रूटीन से, उस फेमिलियर टॉक्सिसिटी से, उसमें आपकी फेमिलियर विक्टिमहुड से इतने यूज टू हैं कि सबकॉन्शियस लेवल पर अभी आप वो चेंज ब्लॉक कर रहे हैं, आप चाहते ही नहीं हैं, आप खुश हैं सिर्फ अपनी थोड़ी सी एक्सप्रेशन दे के या ये अपने आप को झूठ बोल के या बाहर जता के कि आप चेंज चाहते हैं, आप इसमें फंसे हुए हैं। क्योंकि अगर आप वाकई इतने फंसे हैं तो आप उस फंसने से निकलने के लिए हाथ पैर मारेंगे ही मारेंगे, छटपटाएंगे और कुछ ना कुछ तो करके ही रहेंगे, कुछ ना कुछ तो होगा ही। और जब आप वो कुछ ना कुछ करेंगे तब डिविनिटी आपको दस और स्टेप बताएगी। आप चाहते हैं कि आपको पहले ही सारा रास्ता अं-, अंत तक दिख जाए, पूरी टनल दिख जाए, उसके आ, आगे की रोशनी भी दिख जाए, ऐसे नहीं होने वाला है। क्योंकि ऐसे अगर हुआ तो आपने क्या लेसन सीखे, उस पूरे प्रोसेस में क्या सीखा, क्या आप दूसरे इंसान बने, क्या जो आपके पहले लैक्स थे, आपके अवगुण थे, आपकी वीकनेसेस थी, आपके अनहील्ड पोर्शंस थे, उस प्रोसेस में वो सारे हील हुए, बदले कि आपकी ज़िंदगी बदलेगी? तो अगर कुछ टीच ही नहीं हुआ, कुछ लर्न ही नहीं हुआ, तो आप क्यों बदलेंगे? वो आपका लेसन है ना कुछ सीखने के लिए। आप उससे कुछ सीखना नहीं चाहते हैं, लेकिन आप परिवर्तन चाहते हैं। उस परिवर्तन में भी आप चाहते हैं कि जो जो आप चीज़ों से यूज टू हैं, फेमिलियर हैं, वो रिलेशनशिप्स, वो सोसाइटी, वो घर में फेमिलियर सेटिंग चाहे कितनी भी टॉक्सिक है, वो फाइनेंशियल डिपेंडेंस, वो बच्चों के साथ जो भी बना हुआ है, सब कुछ बरकरार रहे, वैसा का वैसा रहे, बस और कुछ ऊपर से मैजिक हो जाए। नहीं होने वाला है। आपको उस तरह से मिसलीड करने वाले लोग तो बहुत होंगे कि आप साठ दिन ये कर लो, आप दस दिन ये कर लो, सब चेंज हो जाएगा, हम आपको रामबाण दे देंगे, हम ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे। लेकिन अगर आपको सच जानना है, और सच हमेशा मीठा नहीं होने वाला है, तो सच यही है। सारे वीडियोस देखने के बाद भी, सारे स्टेप्स सुनने के बाद भी, सारी अवेयरनेस जो आपको कोई बताता है वो अवेयरनेस लेने के बाद भी, जिसको कुछ भी नहीं पता होता ना इनमें से, लेकिन उसको अंदर से एहसास होता है कि उसके साथ ये जो हो रहा है वो गलत है और वो एक्सेप्ट करके ये नहीं जी सकता है। उसको मैटर करता है अपनी ज़िंदगी बेहतर चाहिए, वो ये सब बिना इंफॉर्मेशन के भी कुछ ना कुछ सही स्टेप ले ही लेगा। उसकी इच्छा इतनी तीव्र होगी कि वो Guidance उसके अंदर से कहीं ना कहीं आएगी और वो फिर आगे उसका रास्ता और क्लियर भी करती जाएगी। ये डिफरेंस है उस इंसान में जिसकी ज़िंदगी नहीं चेंज होती और जिस, जिसकी चेंज होने लगती है। जिसकी नहीं चेंज होती वो अक्सर सब कुछ जानने के बाद भी, सुनने के बाद भी वेट करता रहता है कि शायद कोई और उसको रेस्क्यू करेगा, शायद कोई और उसको किसी तरह से जादू करके वहां से निकालने आएगा। लेकिन जिसकी ठीक होती है उसे पता है कि मुझे ही करना है। अगर मेरा लेसन है, मेरे साथ हो रहा है, तो स्टेप भी तो मुझे ही लेना है, हिम्मत भी तो मुझे ही दिखानी है। इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन है तो वो उस सिचुएशन से निकलने के लिए भी करेज तो चाहिए ना। लेकिन अगर मुझे बाद में आसानी करनी है तो मुझे ये मुश्किल से लड़ने के लिए तैयार होना पड़ेगा और मैं डिटर्मिन्ड हूँ, क्योंकि चाहे जितनी भी मुश्किल हो वो वर्थ it है, क्योंकि वो मुझे एक बेहतरी की तरफ ले जा रही है, मेरी फ्रीडम की तरफ ले जा रही है। यहाँ पे जितना भी सब कुछ फेमिलियर लगे, लेकिन इसमें मैं बंधुआ हूँ, इसमें मैं मजबूर हूँ, इसमें मैं हमेशा ऐसे ही रहूँगा। और अगर आपको नहीं कोई बहुत स्ट्रॉन्ग कदम उठाना चेंज करने के लिए, आप नहीं वो हिम्मत जुटा सकते या आपको इतना मैटर नहीं करता है कि मैं इतना ज़्यादा हार्श कोई स्टेप लूँ या मैं इतनी ज़्यादा कुछ करेज दिखाऊँ जिसको मैं अपना घोंसला बोलता हूँ या बोलती हूँ बना हुआ है वो अफेक्ट हो, जैसी भी स्टेबिलिटी हो, चाहे टॉक्सिसिटी के आधार पर बनी हुई सो कॉल्ड स्टेबिलिटी हो, जैसा भी बना हुआ है, जो भी जिसको मैं फैमिली बोलती हूँ वो ढांचा बना हुआ है, मुझे वो तो बनाकर रखना ही है। तो अगर आपको आपके लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो फिर ठीक है, वैसे चलने दीजिए, लेकिन फिर उसके बारे में बार बार विक्टिमहुड मत एक्सप्रेस करिए। आपने चॉइस कर ली है तो फिर ज़िंदगी में छोड़ दीजिए उसको, जब जिस तरह से जो कुछ करना होगा उस पर सरेंडर करिए, जो जैसा होना होगा जब होना होगा, ज़िंदगी जिस दिशा आपको ले जाएगी उसके साथ वैसे ही सरेंडर करके जाते जाइए, फिर रोइए मत। जो लोग बार बार सोसाइटी का बोलते हैं वो तो मैं कहना ही चाहती हूँ कि या तो खुद को अपनी लॉयल्टी दे दीजिए, जो आपके लिए बेहतर है उसको लॉयल्टी दे दीजिए, ऑथेंटिसिटी को लॉयल्टी दे दीजिए, जिस अधिकार से, जिस डिवाइन राइट से जीने के लिए ईश्वर ने आपको भेजा है उसको लॉयल्टी दे दीजिए, या फिर एक ह्यूमन ढांचा जो मैन मेड है जिसकी कोई शायद वैल्यू भी नहीं है, रिलीजन को, सोसाइटी को, कल्चर को ज़्यादा वैल्यू दे दीजिए, उसको लॉयल्टी दे दीजिए। यहाँ पे अगेन आपकी चॉइस है और जो भी आप चॉइस करते हैं आपके हिसाब से जो भी ठीक और गलत हो, आगे की चॉइसेस उस चॉइस से ही निकलेंगी। ज़िंदगी आपने जीनी है तो आपको एक पॉइंट के बाद कोई नहीं बोल सकता कि आपने ये चॉइस क्यों नहीं की, आपने ये क्यों चूज़ किया, आपने ऐसा क्यों नहीं किया, वैसा क्यों नहीं किया, क्योंकि जो भी आप कर रहे हैं या नहीं कर रहे उसका असर आप पे ही पड़ रहा है और आप पे ही आगे अलग अलग तरह से पड़ने वाला है। इसलिए चॉइसेस जब करें ध्यान से करें, और कुछ नहीं, इवन भक्ति जिसको भी आप मानते हैं उसके ऊपर ही सब छोड़ देना, वो भी एक सोल्यूशन है आपके लिए, जिसको कुछ नहीं और करना, उसमें भी एक सरेंडर का भाव होना चाहिए। फिर वो ओपन भी रहेंगे कि उन्हें कोई इंसाइट आए, कोई Guidance आए जो वहां से आई है, तो वो उस पर अमल करें, उसे फॉलो करें। नहीं, उनको पूरा ट्रस्ट नहीं होता है अंदर से, तो भक्ति भी ऐसे नहीं होती है, उसके लिए भी सरेंडर का वो लेवल होना ज़रूरी है। जैसे बोलते हैं ना कि जितनी पात्रता है ग्रेस भी उतनी ही आएगी, तो अगर आप में पात्रता नहीं है लेकिन आप ग्रेस दुनिया भर की चाहते हैं तो वो भी आपके लिए काम नहीं करेगा। इसलिए देखिए यहाँ भी चॉइस आपकी है, फिर आप उसको बार बार लेके कंप्लेन नहीं कर सकते, आप बार बार एक सॉब स्टोरी, सेल्फ पिटी नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत बहुत लो वाइब्रेशनल इमोशन होता है, बहुत ही, कैसे बताऊं आपको, लो वाइब्रेशनल एनर्जी होती है, विक्टिम वाली एनर्जी, ये आपको नीचे के तल में रखते हैं, या आपको ये जो आपके चक्रास एक्सपैंड है ना, ये नहीं होने देते। तो अगर आपको बार बार ये विक्टिमहुड में रहने की आदत है, क्योंकि इससे कंफर्ट लगता है, इससे लोगों की सिंपैथी मिलती है और कुछ नहीं मिलेगा, थोड़ी सी सिंपैथी मिल जाएगी, उससे आपको एडिक्शन हो जाएगी, फिर कहीं और सिंपैथी मिल जाएगी, बस उतना ही मिलेगा। तो ये बस ये कंफर्ट जोन इंसान बना लेता है, उसको साइकोलॉजिकली एडिक्शन हो जाती है कि बस अपनी स्टोरी सुनानी है, ये करनी, नेक्स्ट वहीं जाके घर जाके वही सब्जी तरकारी काटनी है, वही सब चीज़ें सहनी है, वही सब करना है, कुछ नहीं, अंदर से शिफ्ट नहीं लाना। और कितने लोग हैं यहाँ पर जो मैं जितने सारे स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग के वीडियोस बनाती हूँ उसको देखते हैं, जो ट्रॉमेटिक रिलेशनशिप्स में है, toxic relationships में है। कुछ लोग हैं जो डेफिनेटली देखते हैं हमेशा, उनको अपनी इनर हीलिंग पे, अपनी सेल्फ अवेयरनेस पे बहुत ज़्यादा कमिटमेंट है। लेकिन कुछ लोग हैं जो सिर्फ ट्रॉमा बॉन्डिंग या नार्सिसिज्म से रिलेटेड अगर कोई स्पेसिफिक वीडियोस आएंगी वही देखेंगे, जबकि मैं बता चुकी हूँ कि प्लीज़ आपकी ये जो बॉन्ड्स हैं ये अपने आप में वैक्यूम पे नहीं है, कुछ लाइफ लेसन्स हैं, कुछ कार्मिक चीज़ें हैं। तो आप स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग के वीडियोस सुने, क्योंकि वो आपको डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्लूज देंगे, समझ देंगे, वो आपकी अवेयरनेस और डीपन करेंगे इन चीज़ों को लाइफ में इनसे डील करने के लिए। एक ही तरह से नहीं, बहुत तरह से आपको वो संयम देंगे, समझ देंगे, इंट्यूशन देंगे, क्लैरिटी देंगे कि सोल्यूशंस आपके पास खुद से आने लग जाएंगे। लेकिन मैं जानती हूँ बहुत सारे लोग वो देखने में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, उन्हें लगता है वो तो बोरिंग चीज़ें हैं, अनलेस एंड अनटिल कोई बाबा जी के पास उन्हें भेज दें, जहाँ बाबा जी उनको कोई, अ, पोटली में कुछ भर के दे दें या कुछ और, अ, उनको लगता है क्विक फिक्स एडवाइस दे दें। उस, इसके अलावा कहीं भी उन्हें हो कि खुद कुछ काम करना पड़ जाए, इसमें कौन माथा पच्ची करेगा। तो फिर वो आप किसी को ब्लेम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप में उतनी तीव्र इच्छा होगी सेल्फ चेंज की तो आप अप्लाई करने के लिए इतने इंटरेस्टेड होंगे, क्योंकि आपको पता है कि बिना माइंडफुली या बिना अपनी अकाउंटेबिलिटी रखे, बिना अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लिए कुछ भी नहीं होगा, ना फिजिकल सॉल्यूशंस, ना प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस और ना ही स्पिरिचुअल सॉल्यूशंस। स्पिरिचुअली मुझे ही बदलना है, या तो मुझे सरेंडर कर देना है डिविनिटी को, या फिर मुझे डीप जाकर समझना है कि ये क्या ताने बाने हैं, ताकि इनको रिलीज़ करने की समझ भी, वो रिलीज़ जिस तरह से भी होता है, चाहे मैं उसी के बीच में रहकर रिलीज़ कर पाऊँ या उससे अलग रह, रह के रिलीज़ कर पाऊँ, वो समझ भी मुझे वहीं से आ जाएगी। गिल्ट आता है, दर्द आता है, उनको लगता है वो ध्यान कैसे रखेंगे, फाइनेंशियली उनका क्या होगा, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा। तो भाई इतनी सारी जब आपके अंदर ये अवेयरनेस की कमी है, तभी तो आप ऐसे बॉन्ड्स में काम चलाए जा रहे हैं। तो फिर आप निकलने के तरीके क्यों मांगते हैं? क्योंकि जब आपको समझ आएगी तो आपको ये भी समझ साथ में आ जाएगी कि एक रॉन्ग चीज़ को एक्सेप्ट करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। तो अगेन आप अपने लिए अपने ही एटीट्यूड से, अपने ही इग्नोरेंट थिंकिंग से चॉइसेस कर रहे हैं, हर मोमेंट पे कर रहे हैं। तो बस अभी के लिए हाँ, सिर्फ यही कुछ शेयर करने का मन हुआ था। I am sure इससे अगर किसी को कुछ समझ मिलनी है, इंसाइट मिलनी है, उसे मिल गई होगी, जिसको नहीं वो फिर अगेन उसकी चॉइस है।